हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr.rajeev pandey अपने यूट्यूब चैनल पे आपके लिए एक ऐसी जानकारी लेके आया हूँ जो थोड़ा हैरान कर देने वाली है। मैं बात कर रहा हूँ एक नई बीमारी जो सामने आ रही है, जिसको हम Tomato Flue के नाम से जानते हैं। और ये Tomato Flue सबसे न्यूअर वायरस है, अब तक की जो बीमारियाँ हैं उनमें से सबसे नया है। और नया के साथ साथ में इसमें क्या है कि सबसे पहला केस इसका रिपोर्टेड हुआ है हमारे भारत देश के केरला में। और इसके बाद एक एक करके ये बीमारियाँ, बीमारी लगातार, अ, बढ़ती चली गई। और लगभग अकेले केरला की बात करें तो 80 से ज़्यादा बच्चे इससे इन्फेक्टेड हुए हैं। ठीक है, अब वो वहाँ से केरला से भी दूसरे प्रदेशों में की तरफ रुख कर रही है, then spread हो रही है, फैल रही है। अगर इसके एज ग्रुप की बात करें कि ये बीमारी किसको इफेक्ट कर रही है, तो ये सबसे कॉमन है जो बच्चे 5 साल से छोटे हैं। मतलब एज ग्रुप क्या है इसका, 5 से लोअर है, 1 2 3 4 5, मतलब 1 से और 5 साल तक के जो बच्चे हैं ये सबसे ज़्यादा अफेक्टेड देखने को मिलते हैं। लक्षण की बात करें तो इसमें क्या लक्षण मिलते हैं, तो इसके लक्षण आपको कुछ-कुछ Influenza से मिलते हुए होंगे, लेकिन आप बिल्कुल कंफ्यूज नहीं हो, क्योंकि Influenza के जो लक्षण हैं और इसके जो लक्षण हैं दोनों अलग हैं, मतलब दोनों बीमारियां अलग हैं। और इसमें क्या लक्षण मिलता है, हाई ग्रेड टेम्परेचर मिलता है, मतलब बच्चे को बहुत ज़्यादा बुखार देखने को मिलता है। उसके साथ साथ इंटेंस ज्वाइंट पेन, जो ज्वाइंट पेन है बच्चों के वो उनमें पेन महसूस करता है, मतलब जब भी वो मूवमेंट करेगा, बॉडी के किसी पार्ट का मूवमेंट करेगा, किसी ज्वाइंट का मूवमेंट करेगा, उस टाइम उसको दर्द का एहसास होगा। उसके साथ साथ में क्या मिलता है, रैशेस मिलते हैं। रैशेस मतलब कि पूरे शरीर पे दाने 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 रेड कलर के दाने मिलते हैं। इसके साथ साथ रेड प्लेन फुल ब्लिस्टर मिलता है। रेड प्लेन फुल ब्लिस्टर मतलब लाल कलर के छाले, फफोले जिसको कहते हैं, जिसके अंदर जो है फ्लूइड का कलेक्शन हुआ होता है, वो ब्लिस्टर बन जाते हैं। जैसे कि बर्न में, जैसे जले हुए पेशेंट के अंदर क्या है, ब्लिस्टर का फॉर्मेशन हो जाता है और उसके अंदर पानी इकट्ठा हो जाता है, वैसे ही इस पेशेंट में भी, आ, जो है तो ब्लिस्टर देखने को मिलते हैं। <clears throat> और इरप्शंस के जो साइज हैं वो काफ़ी बड़े हो जाते हैं, मतलब इनमें जो इरप्शंस, जो दाने निकलते हैं उनका साइज बड़ा हो जाता है। और चूंकि ये लाल है तो इसलिए ये इसका आकार, कलर कैसा दिखाई देता है, टमाटर के जैसा दिखाई देता है। तो साइंटिस्टों ने क्या किया, इसका नामकरण क्या कर दिया, Tomato Flue के नाम से इसका नामकरण कर दिया गया। ठीक है, then बात करें इसके मैनेजमेंट की, तो इसके पहले इसका जो टेस्ट होता है, इसको जो क्लेरिफिकेशन के लिए टेस्ट करते हैं वो स्वाब कल्चर होता है। स्वाब कल्चर मतलब वो जगह जो जिनमें फफोले या ब्लिस्टर बने हुए थे वहाँ से कुछ फ्लूइड को निकाला जाता है, निकालने के बाद उसका स्वैब कल्चर करते हैं, ठीक है। और इन्फेक्टेड टू एन एंट्रोवायरस, एक एंट्रोवायरस पाया गया उसके टेस्ट में, और टेस्ट में उसको एक्सोकॉसिन्स A16 के नाम से जानते हैं। फिर बात करें, ये हेड में, फुट में, माउथ में और डिसीज पाई जाती है, जिसको HFMD disease के नाम से भी जानते हैं। मैनेजमेंट की अगर इसके बात करें तो मैनेजमेंट क्या है, doctor treat, treat the patient illness. वो बीमारी को ठीक नहीं करता, जो बीमारी <clears throat> में सॉरी जो लक्षण दिख रहे हैं उनको ट्रीट करने की कोशिश करता है। फीवर है, उसको बुखार आ रहा है तो बुखार को कंट्रोल करेगा। एक जो उसको बॉडी एक हो रहा है, दर्द हो रहा है, उसको कंट्रोल करेगा। पेन, जो उसको पेन हो रहा है ड्यू टू द infection, क्यों दर्द क्यों हो रहा है, क्योंकि <clears throat> बॉडी के अंदर क्या है, बहुत सारा Infection इकट्ठा हो गया है और उसकी वजह से उसको पेन की फीलिंग आती है। ट्रांसमिटेड टू द मॉस्किटो, कैसे फैलती है बच्चों में, तो ये मॉस्किटो के थ्रू फैलती है, जैसे डेंगू, चिकनगुनिया और चिकन पॉक्स। इसी तरीके से ये Tomato Flue भी बड़ी आसानी से एक बच्चे से दूसरे बच्चे में, दूसरे से तीसरे बच्चे में ट्रांसमिट होता है, ठीक है। लेकिन आप बिल्कुल इसको नज़रअंदाज ना करें, जब भी इस तरह के लक्षण दिखते हैं तो आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें, बच्चे को डॉक्टर को दिखाएं और उचित और प्रॉपर ट्रीटमेंट लें ताकि इस बीमारी को फैलने से रोका जा सके। बच्चों की केयर करें, उनका हैंड वॉशिंग प्रॉपर करें, जब भी वो बाहर से आते हैं सुरक्षित तरीके से उनका, अ, उनको रखें ताकि उनके अंदर इस तरीके की कोई समस्या ना डेवलप हो। Thank you.